हाय गाइस, कैसे आप सब लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। Thank you so much कि आप लोगों ने अपना वैल्यूएबल टाइम हमारे इस वीडियो को दिया। सो, अभी रिसेंटली ना 21 स्टूडेंट्स, Indian Students जो इंडिया से आ रहे थे यूएस एयरपोर्ट में डिपोर्ट हो चुके हैं और ये काफ़ी ज़्यादा रिसेंट न्यूज़ है। इसी के टॉपिक के बारे में हम बात करने वाले हैं आज के वीडियो में और हम आप लोगों को बताएंगे कि क्या प्रिकॉशंस आप लोग ले सकते हैं जिससे कि आप अगर किसी भी वीज़ा में यूएस एंटर कर रहे हैं ना तो आपको ये सारी चीज़ें ना फेस करनी पड़े। तो बने रहिए हमारे इस वीडियो में। तो एमएस का ना फॉल सीजन स्टार्ट हो चुका है जो कि जनरली अगस्त सितंबर से स्टार्ट होता है। तो इंडिया से ना काफ़ी सारे स्टूडेंट्स आ आते हैं अभी इस टाइम पे। सो अराउंड 21 स्टूडेंट्स जो है यूएस के डिफरेंट डिफरेंट एयरपोर्ट्स में डिपोर्ट हो चुके हैं एंड they are around 21 students जो कि डिपोर्ट हुए हैं और इनको अभी फाइव इयर्स का यूएस ने डिपोर्ट करा है क्योंकि फाइव इयर्स तक अभी यूएस में नहीं आ सकते बिल्कुल भी। एंड इस कंडीशन में क्या होता है ना, आपको भले फाइव इयर्स के लिए यूएस एम्बेसी ने डिपोर्ट कर दिया बट आफ्टर फाइव इयर्स अगर आप फिर से वीज़ा अप्लाई करना चाहें या फिर आना चाहें ना तो काफ़ी टफ हो जाता है because एक बार आपको डिपोर्ट हो गए ना तो it's really difficult, मतलब उनका फिर से ट्रस्ट गेन करना। अब हुआ एग्जैक्टली क्या है प्रॉपर अभी जो है ऑफिशियली कोई न्यूज़ नहीं आई है बट जो कि डिफरेंट सोर्सेज से, एनोनिमस सोर्सेज से और काफ़ी ज़्यादा जो ग्रुप्स होते हैं फेसबुक से इधर उधर से जो पता चला है वो ये है कि जब स्टूडेंट्स आए थे तो उनको पोर्ट ऑफ एंट्री में ना काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो उसमें कि जैसे आप क्यों आ रहे हैं, कितने टाइम के लिए आ रहे हैं, आपका क्या रीज़न है, आप कहाँ पढ़ाई करेंगे, आपके पास फंड्स कितने हैं, आपकी फीस जा चुकी है नहीं, आप कहाँ रहेंगे, काफ़ी सारे क्वेश्चंस होते हैं। तो अगर किसी भी क्वेश्चन का वो लोग नहीं आंसर कर पाए तो जो एम्बेसी होती है या फिर वहाँ पे जो ऑफिसर्स होते हैं ना उनको काफ़ी ज़्यादा डाउट होता है। तो सिमिलर सिचुएशन ना स्टूडेंट्स के साथ हुई थी कि या तो वो कुछ प्रॉपर डॉक्यूमेंट नहीं दिखा पाए या फिर वो कॉलेज का नाम सही से नहीं बता पाए या फिर उनको उनके पास प्रॉपर रेजिडेंस का अपना प्रूफ नहीं था या वो बता नहीं पाए कि क्या कहाँ रहने वाले हैं। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स को दो से तीन घंटे के लिए इंटेरोगेशन के लिए डाल दिया था एंड उनके मोबाइल फोन्स, उनके सारे पर्सनल बिलोंगिंग सब कुछ चेक किया गया, इवन उनके व्हाट्सएप चैट्स। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा रीजन था। और बहुत सारे स्टूडेंट्स का तो व्हाट्सएप चैट से ये भी पता लगा कि इंडिया से ना वो लोग प्लानिंग कर रहे थे कि कैसे वो यूएस में आके कैश में काम कर सकते हैं और इस तरीके से काम कर सकते हैं और यही मेन रीज़न था जिसकी वजह से उनको डिपोर्ट किया गया। इतना ही नहीं, ये भी बोला गया था कि अगर वो इसके अगेंस्ट रिवोक करेंगे या फिर कुछ भी ऐसे बोलेंगे तो उनके अगेंस्ट काफ़ी स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाएगा और इसी वजह से उनको फाइव ईयर्स के लिए डिपोर्ट कर दिया। और जैसा मैंने आप लोग को बताया ना, एक बार आप डिपोर्ट हो गए so it it really gets very tough you know to come into this country and आपके वीज़ा भी दोबारा लगने के चांसेस वेरी लेस हो जाते हैं। अब एक रीज़न है जो ये जिसकी वजह से ये सब हुआ होगा वो ये है कि कई बार ना हम लोग मान लेते हैं कि यूएस का वीज़ा लग गया यानी कि हम बुलेट प्रूफ हो चुके हैं, यानी कि हम कभी भी यूएस आ सकते हैं या कभी भी you know कितने भी एन नंबर ऑफ टाइम्स आ सकते हैं, nobody is gonna question you. No, it's not like that. आपका यूएस का कोई भी वीज़ा लगा है, चाहे आपका Student visa लगा है, B one B two tourist visa, आपका एफ वन वीज़ा लगा है, आप किसी भी H one B, H four, L one किसी भी वीज़ा में आप हैं, आपको हमेशा पोर्ट ऑफ एंट्री में क्वेश्चन किया जाएगा, आपसे पूछे आप क्यों आना चाह रहे हैं, क्या रीजन है, कितने टाइम के लिए आएंगे, आपके पास आपके रेजिडेंस का क्या प्रूफ है, they have the full authority. और अगर उनको कोई भी डाउट होता है ना, वो आपको और अच्छे से इंटरोगेट करके आपके बिलोंगिंग्स, आपके phone chats, everything they can check. तो आपको कभी भी ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि अगर आपका वीज़ा लग चुका है तो आप कभी भी आना चाहेंगे। तो ये कोई भी स्टूडेंट्स अगर यूएस आना चाहते हैं तो उन लोगों के लिए मैं ये बताना चाहूँगी ना कि जब भी आप यूएस आएँ, यूएस की तैयारी करें, सबसे पहले अगर आप किसी कंसल्टेंट को पकड़ के अपने वीज़ा लगवाते हैं या उनको पकड़ के आप अपना कॉलेज के लिए अप्लाई करते हैं ना, तो मेक श्योर कीजिए कि आप उन पर ब्लाइंड ट्रस्ट मत कीजिए, क्योंकि कई बार ना कंसल्टेंट्स काफ़ी फ्रॉड कर देते हैं एंड आपको वो किसी फ्रॉड यूनिवर्सिटी या इस तरीके से आपको ऑफर लेटर्स दे देंगे, इस तरीके से आपका वीज़ा वगैरह भी लग जाएगा, भले ही हालांकि वीज़ा में ही कई बार वो रिजेक्शन हो जाता है, बट अगर आपका वीज़ा भी लग गया ना तो हो सकता है पोर्ट ऑफ एंट्री में वहाँ पे आपको रिजेक्शन हो जाए। तो आप काफ़ी कॉशियस रहिए कि अगर आप खुद से अप्लाई करें तो एक प्रॉपर ऑथेंटिक यूनिवर्सिटी से अप्लाई कीजिए, और अगर आप किसी कंसल्टेंट से के थ्रू अप्लाई कर रहे हैं ना तो आप उन पर ब्लाइंड ट्रस्ट मत कीजिए, आप अपनी भी रिसर्च कीजिए अपने तरीके से। इतना ही नहीं, मेक श्योर कीजिए कि आपके पास ना जब भी आप यूएस आ रहे हैं, चाहे आप कितनी भी बार आए, चाहे फर्स्ट टाइम एंटर कर रहे हैं, चाहे आप सेकंड टाइम एंटर कर रहे हैं, चाहे आप टेंथ टाइम एंटर कर रहे हैं, मेक श्योर कीजिए कि आपके पास हमेशा आपके फुल डॉक्यूमेंट्स हो, यानी कि आपके वीज़ा डॉक्यूमेंट्स हो, आपके अप्रूवल नोटिस हो। अगर आप डिफरेंट वीज़ाज में हैं, जैसे आपका ईएडी है तो आपके पास ईएडी का कार्ड हो, आपके पास सारी चीज़ें, आपके पास अपना लाइसेंस हो, एवरीथिंग you should have, आपके पास फुल प्रूफ होना चाहिए। अगर आप Student visa में ना तो आपके पास फंड्स का भी प्रूफ होना चाहिए, क्योंकि अगर आप Student visa में तो you should show them right कि आप आने वाले मंथ्स कैसे सस्टेन करने वाले हैं। भले आपकी फीस डिपॉजिट हो चुकी है, but how are you going to sustain आने वाले मंथ्स में। आपके पास ये भी प्रूफ होना चाहिए अगर आप Student visa में आ रहे हैं कि आप किसके वहाँ रहेंगे। आप इस तरीके से बिल्कुल प्लान मत कीजिए कि भाई हम, हमने अपने फ्रेंड को कह दिया वो हमारा अकोमोडेशन देख लेगा एंड फिर वहाँ जाके देखा जाएगा। नहीं, ऐसा बिल्कुल मत कीजिए। आप प्रॉपर प्लानिंग के साथ चलिए, आप अपना रेजिडेंस यूएस आने से पहले अच्छे से करके रखिए, at least not for a month but at least for two three days एक कॉन्क्रीट रखिए, ताकि you know you can show them the proof कि हम इस जगह रहने वाले हैं। प्रॉपर आपके पास ये रहना चाहिए। और सबसे बड़ी बात, आप कोई भी इंडिया से प्लानिंग मत कीजिए कि यूएस आके हम ऐसे कैश में काम करेंगे या इस तरीके से काम करेंगे। अगर आपको वर्क अलाउड है यहाँ पे तभी आप काम कीजिए, अगर नहीं है तो मत कीजिए। और अगर जितने नंबर ऑफ आवर्स या जिन प्लेसेस में आपको अलाउड है, जैसे यूनिवर्सिटी के अंदर अलाउड है तब कीजिए, अगर बाहर अलाउड नहीं है तो मत कीजिए। Only go by the legal laws. आप बिल्कुल भी इलीगल तरीके से कोई भी चीज़ें मत कीजिए, क्योंकि हमें लगता है कि हम इंडिया से प्लानिंग करके ऐसे आएंगे and it will be a good backup, but नहीं, you never know, you know. देखिए आप इन स्टूडेंट्स के साथ कैसा हो, आप इतनी मेहनत करके स्टूडेंट्स आते हैं, अगर ये सब हो जाए तो it's really very sad, right? Thing is कि आप ना कभी भी यूएस आने का प्लान करें, जैसे Student visa में ही प्लान कर रहे हैं आप, तो आपका कोई फ्रेंड है तो उन पर ब्लाइंड ट्रस्ट मत कीजिए और ऑलरेडी आप अपना एक बैकअप प्लान भी रखिए, क्योंकि अगर आपके फ्रेंड ने बैकआउट कर दिया then what will you do, right? तो आप ऐसे रखिए। और सबसे बड़ी बात, जो, जो चीज़ मैं बार बार आप लोगों को रिपीट करना चाहूँगी ना कि आप अपने डॉक्यूमेंटेशन फुल प्रूफ के साथ रखिए।
बिल्कुल भी ऐसा मत सोचो कि वीज़ा लग गया तो भाई अब यूएस में आ सकते हैं, बिल्कुल नहीं। आप फर्स्ट टाइम क्या टेंथ टाइम का ट्वेंटी टाइम भी यूएस में आप एंट्री करेंगे तो you'll face the same interrogation, same port of entry में सेम क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे और अगर उनको डाउट होना तो वो आपको और क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। तो इसलिए कुछ भी इस तरीके से मत कीजिए, अपने चैट्स वैट्स सब क्लीन रखिए, अपनी ईमेल्स क्लीन रखिए, कुछ भी ऐसे प्लानिंग करके मत आइए कि भाई यूएस आके मतलब हम कैश में काम करेंगे, ये कुछ भी करेंगे, do not do that. और ये सिर्फ स्टूडेंट्स के लिए नहीं, इवन हम लोग जैसे वर्क परमिट में है तो हम लोग भी काफ़ी अच्छे से जब भी हम पोर्ट ऑफ एंट्री में आते हैं we always make sure कि हम प्रिपेयर्ड हैं for the questions. We always make sure कि वो जो क्वेश्चंस पूछेंगे उनके पास, हमारे पास उनके प्रॉपर आंसर्स हो और सिर्फ ऐसे मतलब हम लोग झूठ ना बोले, हमारे पास प्रॉपर रियल आंसर्स हो। हम लोग मेक श्योर करते हैं कि हमारे पास प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन हो, सारे डॉक्यूमेंट्स कि हम कहाँ रहते हैं, क्या रहते हैं, ड्राइवर्स लाइसेंस, एवरीथिंग। और इतना ही नहीं, इवन हमारे पेरेंट्स भी जब भी यूएस आते हैं तो we make sure कि उनके पास प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स हों, उनको कुछ भी ऐसे प्रॉब्लम ना हो, उनके पास हमारे ड्राइवर्स लाइसेंस हो जो कि वो वहाँ पे ऑफिसर्स को दिखा सके that they will be residing in this particular address. अब देखिए ये सारे स्टूडेंट्स इतना ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करके आए थे, राइट, ना सिर्फ पैसे का बल्कि टाइम का भी। इन्होंने अपनी पढ़ाई पूरी करी होगी, फिर आए होंगे हायर एजुकेशन के लिए, थोड़ा बीच में टाइम स्पेंड किया होगा सारी प्रिपरेशन में, एयर टिकट्स करी होगी, वहाँ फीस डिपॉजिट करी होगी। हाँ, फीस का काफ़ी पोर्शन उनको रिफंड हो जाएगा, बट फिर भी काफ़ी ज़्यादा इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है टाइम एंड मनी दोनों का। एंड सोचिए इनको डिपोर्ट कर दिया गया, फाइव ईयर्स तक ये लोग यूएस नहीं आ सकते। और आज की डेट में अगर अब ये जाके IT company में भी जॉब करते हैं इंडिया में, and which is good, you know, India में IT job में काम करना is not bad, it's really good opportunity. But कल के दिन अगर इनको यूएस की फिर से अपॉर्चुनिटी मिली बाय चांस, तो उनका नेक्स्ट वीज़ा लगना काफ़ी डिफिकल्ट हो जाएगा, because ये लोग फाइव ईयर्स के लिए डिपोर्ट हो चुके हैं। एंड नेक्स्ट टाइम जब इनका यूएस वीज़ा के लिए इंटरव्यू होगा ना, चाहे वो कोई भी वीज़ा हो, even if it is tourist visa, it is H one L one, कोई भी visa, they will be definitely question कि why were they deported. ये ऐसा ज़रूर होता है। तो प्लीज़ आप कभी भी यूएस आने का, it's not only about US, even for Canada, आप लोगों ने रिसेंटली न्यूज़ सुनी होगी राइट कि 700 students from Canada they were deported because उन लोगों ने जिन कंसल्टेंट को हायर किया था कनाडा आने के लिए, उसने काफ़ी फ्रॉड किया था with the university, right. So this is not only for US, this is also for Canada and for other countries as well कि आप जब भी आए make sure that you are coming with legal, मतलब वाया लीगल राउट। आप इस तरीके के राउट से मत आइए कि आप कुछ भी इलीगल करके या फिर you know आपके पास प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन का प्रूफ नहीं है। कई सारे स्टूडेंट्स में ऐसे थे जो काफ़ी लीगल तरीके से आए, but just because they got nervous and just because वो लोग ऑफिसर्स के आंसर्स का अच्छे से रिप्लाई नहीं कर पाए या उनके पास कॉन्क्रीट प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स नहीं थे, तो इस वजह से they they were also deported, right. So make sure कीजिए आपके पास प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स हो, you are able to answer each and everything, आप राइट तरीके से जाएं, आप कुछ भी ऐसे वैसे तरीके से ना करें और जो चीज़ लीगल है वो चीज़ करें। अगर लीगल नहीं है काम करना तो मत कीजिए, है तो कीजिए। जितने आवर्स एलोकेटेड है work for that. If you are not allocated any hour, do not work more than that. So guys, I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगेगी, इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगी हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है ना तो हमारे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमें ढेर सारा प्यार दीजिए। बने रहिए हमारे साथ हमारे अगले वीडियो तक।